हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आशा है कि आप सब ठीक होगे तो फ्रेंट्स आज हम आपको बताएंगे पटेटो को एक ऐसा नास्ता जिसे आप एक पर खाओगे और खाते रह जाओगे हाँ फ्रेंट्स इस नास्ता को खाने के बाद आप पिजा और पेटीज वगारा सब खाना भूल जाओगे हाँ फ्रेंट्स यह बहुत इस्वादिश्ट और अच्छा बनता है तो आईए फ्रेंट्स अब मैं आपको बताती हूं आपको यह नास्ता किस तरह और कैसे बनाना है फ्रेंट्स आप देख सकते हैं मैंने तीन से चार आलू लिये हुए हैं जो कि मैंने बॉइल कर रखे हैं और फ्रेंट्स यह कुछ कॉर्ण लिये हुए हैं और बारिक कटे हुए प्याज, बारिक कटे हुई गाजर और बारिक कटे हुई सिम्ला मेच तो फ्रेंट्स आपको तो या तो फ्रेज़ में रख दीजिए गा या फिर इसे ठंडे होने के बाद यूजिची जीएगा तो एक एक करके सब आलू इसी तरह कर लेंगे तो देखे फ्रेंस मैंने अपने चारू आलूओं को ग्रश कर लिया है अब हम इसमें डालेंगे स्वादमिसार नमक तो देखे फ्रेंस मैंने इसमें डालूँगी चेली फ्लेक्स आपको इसमें ज्यादा मसालो का बिकुर यूज नहीं करना है तो देखे फ्रेंस मैंने चिली फ्लेक्स डाल दिया है आप वह अपने क्योडिंग डाल लीजिए कि आपके बच्चे ज्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं या कम तो फ्रेंस मैंने टू स्पोन इसमें चिली फ् और यह कॉट्ट तो फरेंस सभी मैंने इसके अंदर डाल लिए हैं तो फ्रेंस अब मैं इसमें डालूंगी कॉर्ण फ्लोर की जंग है आप और आरे रोटबि लेजकते हैं या फिर मैधा का भी यूज़ कर सकते हैं मैंने ये कॉर्ण फ्लोर लिया हुआ है ये मैंने दो से तिए चमच इसमें काउनफ लूड डाल दिया है और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूगी और इसका अच्छा सा और बना लूगी तो देखे,Frens आप देख सकते हैं मैंने इसका दो लगालिया है आपको इसी प्रकार लगार तयार कर लेना है। आप सकते हूँ, मैंने सभी मिक्स्ट खो बीचिसे मिंक्स कर लिया। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा-धोड़ा ओल इसके फेड़ा डाल दूनगी। प्रेंस, आप ओइल को भी यूज़कर सकते हैं, कोली ओइल बी ले सकते हैं या फिर सीरस का ओइल भी ले सकते हैं तो देगी फैंस, मारा डवबन का तयार हो चुका है अब मैंणगी खाली पैन, तो देख ciao-trap मैंने खाली पैन ले लिया और फ्रेंट से मैंने कुछ सिवयां ली हुई हैं इन्हें मैं गानेज के लिए नीचे से लगाने के क्योंकि इससे हमारा नास्ता काफी क्रंची बनेगा तो थोड़ी थोड़ी सिवयां मैं डाल देती हूँ अगर आपके पास हो तो आप यूज कर लिजिएगा वहना ये ओफिशनल है तो देखी फ्रेइंगा मैने इस पर थोड़ी थोड़ी सिवयां डाल दी हैं अब देख से हमारा पैन तैयार हो चुका है अब मैं इस डो मेंसे हाफ डो लूँगी, हाथोप अच्छ सी चिकना कर लूँगी ताकि हमारा डो हमारी हाथोपद चिपके नहीं दिखिए फ्रेंज मैंने हात्हों को पहले चिकना कर लिया है और प्रेंज पढ़ा कर आपकों को और ऑच्से इस मौना लियारा, तो अब मैं इस अपने पैन के अंत्र रखूंगी और इसे फैला लूँगी आपको आथ Сे इसी तरह फैला लेना है आपको पैंको बाद में ही गैस पर रखना है पहले आपको इसी प्रकार की चीज लितफेज़ अगर empath गाय आपके पास मौज़ृर चीज नहीं तो आप इस प्रकार की चीज़ का भी यूज Evangel आती है आप प्रोसेस चीज दिले सकते हैं तो अब मैं अपनी चीज को इस पर चारों तरफ फैला दूंगी तो अब देख सकते हैं मैंने अपनी चीज को चारों तरफ फैला दिया है और फ्रेंट जो आलू का मिक्सर हमारे पास पेश्ट बचा हुआ है वह भी मैं अब धीरी धीरी इसे के उपर फैला दूंगी कि उसके लिए अपने हाथों कूफरी से आपको चिंगना करना है को थोड़ा सा इसे तोड़कर इसकी परत्सी बनागर इसके उपर रख देना है तो देखे फ्रेंट्स मैं इसके उपर इसे रख देती हूँ तो देखे फ्रेंट्स अपको अपनी चीज को चारो तरफ से डख देना है आप देख सकते हूं इस परकार मैं आपको दिखा रही हूं तो देखे फ्रेंट्स आप यह इसंग में कितना अच्छा लग रहा है तो आपको इसी प्रकार सी कर गए अब अपने पहन को आपको रखना है अपनी गैस पर अ मैं इसे चिकना कर देती हूं थोड़ा तो देखी फ्रेंज मैंने इसे थोडा थोडा चिकना कर दिया है और इसकी शारो तरब से इसकी स्वर्टी थोड़ी अच्छी कर देनी है अब मैं से मिल दोगी तो देंके- occupy लो अब मैं इसे लो फ्लेम पर प्रकार पकाऊंगी लेकिन आपको इक बात का खास द्यान में कि आपको इसे लो फ्लेम पर पकाना है और ऊपर से इसे कवर कर दिया है तो देखी मैंने इसे कवर कर दिया है और 2-3 मिट तक मैं इसी तरह इसे पकने दूंगी तो फ्रेंट्स आप अब देख सकते हो अपने पैन से उपन करके दिखने गी कि हमारा नास्ता अच्छे से इसिख चुका है या नहीं तो इसके लिए मैं एक प्लेट का यूज कर रही हो और प्लेट इसके उपर नहीं अब देख सकते हैं अब देखने में कितना अच्छा लग रहा है तो अलू का नास्ता है जो बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही अच्छा बना हुआ है अब मैं एक पीसे से कट करके दिखाती हूँ आपको अब देख सकते हैं अब इस प्रकार बनाईएगा और इसे एंजोई कीजिए गा तो अगर आपको हमारी ये रेश्मी पसंद रहे हैं तो हमारी वीडियो को लाइक किजिए शेज कीजिए और हमारी चान को सुब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन बैल रहे हैं तो अगली एक नए वीडियो के साथ स्फिर से मुलाकात होगी तब तक लिए बाई बाई